Hello friends, welcome to health care today. आज हम बात करेंगे उस टॉपिक के बारे में जिसको यूजुअली कपल ओपीडी में डिस्कस करने में थोड़ी हेजिटेशन महसूस करते हैं। जी हाँ, sex during pregnancy safe है नहीं है। किसी ने फ्रेंड ने बताया कि उसको डॉक्टर ने मना किया है, दूसरी फ्रेंड ने बोला कि नहीं मना किया है। तो चलिए आज इसी टॉपिक पे हम बात करते हैं और आपके जो भी डाउट्स हैं उनको क्लियर करते हैं। 90% ऑफ प्रेगनेंसीज में कॉन्टैक्ट यानी सेक्स में कोई दिक्कत नहीं होती है प्रेगनेंसी में। 10% केसेस में दिक्कत हो सकती है, तो वो 10% केसेस कौन से होते हैं? जैसे कि प्लेसेंटा प्रीविया यानी आपका जो आंवल नाल है, प्लेसेंटा है, अगर वो नीचे की तरफ है, बच्चेदानी के मुंह की तरफ है, तो आपको कॉन्टैक्ट नहीं बनाना है। अगर आपका कोई भी ब्लीडिंग का, लीकिंग का हिस्ट्री है प्रेगनेंसी के दौरान, तो आपको कॉन्टैक्ट नहीं बनाना है। आपका सर्वाइकल लेंथ कम है तो भी कॉन्टैक्ट नहीं बनाना है। आपका पहले मल्टीपल मिसकैरेज का हिस्ट्री है या आपको कोई इन्फेक्शन है वेजाइना के थ्रू या आपका pre mature labour, pre mature delivery का हिस्ट्री है, तो भी आपको प्रेगनेंसी टाइम में कॉन्टैक्ट नहीं बनाना है, यानी एब्सटिनेंस रखना है। और अब हम बात करते हैं ट्राइमेस्टर वाइज। अगर प्रेगनेंसी को 3 ट्राइमेस्टर में बांटा जाता है तो उसमें से सेकेंड ट्राइमेस्टर सबसे ज़्यादा सेफ होता है कॉन्टैक्ट बनाने के लिए। सेकेंड ट्राइमेस्टर होता है जहाँ पे आपके 3 महीने ख़त्म होते हैं, वहाँ से ये शुरू होता है और 6 मंथ पूरा होने तक का टाइम जो होता है सेकेंड ट्राइमेस्टर होता है। तो ये वाला जो टाइम होता है ये बाकी के ट्राइमेस्टर के कंपैरिजन में ज़्यादा सेफ रहता है सेक्स यानी कांटेक्ट बनाने के लिए प्रेगनेंसी में। आप कैसे जानें कि आप 90% उन लोगों में से आते हैं जो प्रेगनेंसी में कांटेक्ट बना सकते हैं या आप 10% में आते हैं? तो ये आपकी कुछ इन्वेस्टिगेशंस होती हैं प्रेगनेंसी में जिनसे पता चलता है, या आपका पहले से ही हिस्ट्री है, जैसे कि आपका रिपीटेड मिसकैरेज का हिस्ट्री है या पहले प्रीमेच्योर डिलीवरी का रिस्क हिस्ट्री है, या आपको वेजाइना से कोई फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज आ रहा है, वेजाइना में इन्फेक्शन है, जो प्लेसेंटा प्रीविया है या फिर जो शॉर्ट सर्वाइकल लेंथ है, वो एक सर्टेन टाइम पे अल्ट्रासाउंड के थ्रू ही चीज़ें पता चलती हैं। इसीलिए फर्स्ट ट्राइमेस्टर में काफ़ी डॉक्टर्स पेशेंट्स को मना कर देते हैं कांटेक्ट में रहने से रहने के लिए, क्योंकि जब प्रेगनेंसी शुरू होती है उस टाइम पे हमें भी पूरी तरह से पता नहीं होता है कि इस प्रेगनेंसी में आगे क्या होने वाला है। कई बार शुरू में ब्लीडिंग का प्रॉब्लम होता है पेशेंट को फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, तो किसी भी पेशेंट को प्रॉब्लम ना हो इसलिए शुरू के टाइम में कई बार डॉक्टर मना कर देते हैं कि आप कॉन्टैक्ट में नहीं रहिए। वैसे अंदाज़न 90% प्रेगनेंसीज में कोई दिक्कत नहीं होती है। अगर आपका कभी भी प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग हुआ है, खासकर फर्स्ट ट्राइमेस्टर और सेकंड ट्राइमेस्टर में, तो आपको कांटेक्ट में नहीं रहना है। ये तो हो गए कांटेक्ट में कब रहना है और कब नहीं रहना है।
अब हम बात करते हैं थर्ड ट्राइमेस्टर के बारे में। थर्ड ट्राइमेस्टर में अगर आपका प्लेसेंटा प्रीविया नहीं है, अगर आपको लीकिंग नहीं है, कोई ब्लीडिंग का हिस्ट्री नहीं है, आपका कोई शॉर्ट सर्वाइकल लेंथ नहीं है, आपको कोई वेजाइनल इन्फेक्शन नहीं है, तो कांटेक्ट बनाने से आपको फ़ायदा भी हो सकता है। क्या फ़ायदा हो सकता है? जी हाँ, आपने सही सुना है। अगर थर्ड ट्राइमेस्टर में आप रेगुलर कांटेक्ट में रहते हैं तो आपको ये नेचुरल लेबर इंड्यूस कर सकता है, क्योंकि सीमन में प्रोस्टाग्लैंडिन्स रहते हैं जो कि सर्विक्स को इफेस करते हैं, तो आपके नेचुरल नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आई होप मैंने आपकी काफ़ी सारी क्वेरीज को सॉल्व किया होगा। फिर भी आपको कोई क्वेश्चन हो, कुछ डाउट हो तो आप नीचे कमेंट में लिखे सेक्शन में क्वेरी डाल सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर कीजिए। हम रखें आपका ख्याल।